अस्सलाम वालेकुम Students, जितने भी Students इस टाइम मुझे देख रहे हैं, तो मैं आज आपको बताने वाला हूं कुछ अपडेट्स के बारे में। जैसे कि आपको पता है कि मैं हमेशा अपडेट देता हूं रहता हूं JKBOSE के ऑफिशियल वेबसाइट पर जब भी कोई अपडेट आता है मैं आपको इन्फॉर्म करता हूं इस वीडियो के ज़रिए से। तो सबसे पहले अगर आप नए हो तो ज़रूर और ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना, क्योंकि हमें जो 25 के है वो टारगेट है। ठीक, आज हम बताने वाले हैं आपको जो प्राइवेट Students है या फिर जो रेगुलर Students है उनके बारे में भी हम बात करेंगे, और साथ ही साथ हम बता देंगे आप सभी Students को कि री इवैल्यूएशन का result और साथ ही साथ जो Roll number slip है वो कब तक आ जाएगी। ठीक, तो आपको पता होगा कि कुछ Students ऐसे हैं जो कि जिनका एग्ज़ाम जो है, एग्ज़ाम फॉर्म जो कह सकते हैं हम, वो कैंसिल हो गया है। और लेकिन वो Students कौन है, मैंने आपको इससे पहले भी वीडियो बता दिया था, उसमें मैंने आपको डिटेल्ड बता दिया था कि वो कौन से Students है जो कि एलिजिबल नहीं है जो एग्ज़ाम फॉर्म भरने के लिए। अदरवाइज़ छोड़ो वो बात। उसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन एक आ गई है result के रिलेटेड, वो मैंने डाउनलोड की हुई है, तो मैं आपको वो जो पीडीएफ है वो दिखा दूंगा। पीडीएफ आपके सामने है, ओपन करके मैं दिखा दूंगा आप सभी Students को। यहाँ पर आप देख सकते हो ये वो स्टूडेंट है जो कि जिनका कंटिन्यूशन की वजह से या फिर कोई प्रॉब्लम हो गई थी, आज उनका result डिक्लेयर हो गया है। और यहाँ पर एक ही स्टूडेंट है, उसका Roll number भी दिया हुआ है और साथ ही साथ जो उसका मार्क्स है, result परसेंटेज है और वोकेशनल सब्जेक्ट क्या था उसका, क्योंकि ये वोकेशनल सब्जेक्ट किसी स्टूडेंट का होता है और जो फिर आगे उसी में जॉब करता है। अदरवाइज़ आपको उस पर थोड़ी सी ध्यान देनी चाहिए वोकेशनल सब्जेक्ट्स क्या होता है। <clears throat> उसके बाद JKSOS के लिए एक नोटिफिकेशन जारी की गई थी और वो भी मैंने आपको बता दी थी कि वो क्या है। अगर मैं बता दूंगा यहाँ पर रिवॉल्वेशन का result जो है वो कब तक आ जाएगा। री इवैल्यूएशन का result जो है अभी डिक्लेयर नहीं हो गया है, हो सकता है कि अभी भी टाइम हो जाएगा, लेकिन मुझे लगता है कि आपका ईयर ज़ाया हो गया है, क्योंकि आपका एग्ज़ाम का डेट जो है वो आ गया नज़दीक। आप कैसे प्रिपेयर करोगे, एग्ज़ाम फॉर्म भी भरना है, फिर Roll number slip आ जाएगी, वो बहुत ही बड़ा प्रोसीजर है। तो इसके रिगार्डिंग मैं आपको बताता चलूँ कि आपके एग्ज़ाम अब रेगुलर के साथ शायद नहीं हो सकता है, आपका एग्ज़ाम जो है वो डायरेक्टली होगा। जो स्टूडेंट रेगुलर के बाद बैकलॉग आ जाएंगे, यानी कि जिसका प्राइवेट आ जाएगा, कोई सब्जेक्ट, चाहे एक सब्जेक्ट चाहे दो सब्जेक्ट, रेगुलर के बाद जो प्राइवेट एग्ज़ाम होता है आप उसी में आ जाओगे और आपके एग्ज़ाम उसी में हो जाएगा, और उससे पहले आपका एग्ज़ाम नहीं हो सकता। और आपको पता होगा कि कम जो सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम है इस साल उन्होंने नहीं लिया है ड्यू टू सम रीजंस। तो इंशाल्लाह मैं आपको बता दूंगा कि जब रेगुलर के बाद जो स्टूडेंट प्राइवेट होता है उसका एग्ज़ाम कैसे होता है, क्या पैटर्न क्या रहता है, मैं आपको उस टाइम समझा दूंगा। लेकिन फ़िलहाल के लिए अगर Roll number slip की बात करेंगे, जो स्टूडेंट Roll number slip की जो है वो अभी वेट कर रहा है, उनका Roll number जो है वो आ जाएगा। लिंक अभी अवेलेबल नहीं है, आपको अपने स्कूल में जाना पड़ेगा, ऑनलाइन जो डाउनलोड है वो नहीं होगा, अदरवाइज़ वो आपको अपने स्कूल में मिल जाएगा। छोटी सी वीडियो थी, लाइक शेयर ज़रूर करना। अल्लाह।